Hello students, welcome to in my channel Smart Study Students, आज हम Directed of Education की तरफ से दी जाने वाली वरक्षिट नमबर 69 करेंगे जो की English की है और subject है English और class है 6 to 8 बेटा ये common वरक्षिट है 6, 7, 8 के सभी बच्चे अपनी English की notebook में इस वरक्षिट को करेंगे वरक्षिट बटा 23 September 2020 की है तो आएए शुरू करते हैं आज की वरक्षिट वरक्षिट शुरू करने से पहले बच्चे प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तो आएए देखते हैं आज की वरक्षिट हू, वाट और वेर आज की वरक्षिट हमारी हू, वाट और वेर से रिलेटिट है तो सबसे फर्स देखते हैं हूँ इस यूस हम करते हैं जब हमें किसी पीपल और परसन के बारे में कुछ जानना होता है जिसे हूँ आई यू, तुम कौन हो नेक्स्ट है वट इस यूस तो आस्क अबाओ स्पेसिफिक थींग, पीपल, एनिमल, और अबजेक्ट किसी एनिमल, अबजेक्ट, थींग के बारे में अगर हमें पता करना हो तो हम वट का प्रयोग करते हैं जिसे वट इस ये क्या है नेक्स्ट है वेर इस यूस तो आस्क अबाओ प्लेस, पोजिशन आपको किसी भी जगह की प्लेस और पोजिशन के बारे में पता करना है तब हम किसका यूस करते हैं वेर का जिसे वेर आर यू, आप कहां पर हो तो हू का मतलब हुआ कौन वट का मतलब हुआ क्या जिसे रिलेटिड है तो आपको उसका यहाँ पर नाम लिखना है सबसे ज़ाद है तो आप उनका यहाँ पर नाम लिख देंगे next है आपके घर में कौन है जो चश्मा पहनता है, स्पैक्टिकल्स पहनते हैं, तो जैसे कि मेरी सिस्टर पहनती है, तो मैं यहाँ पर सिस्टर लिख देती हूँ, बेटा आप अपनी सिस्टर या ब्रदर जो भी घर में स्पैक्टिकल्स पहनते हैं, उनका नाम लिख देंगे, ने देखिए, what did you do last Sunday, tick the suitable option, last Sunday आपने क्या किया था, I played, I studied and I clean the house, क्या किया था, उसे option को आपको tick करना है, तो मैं second पे करते हूं कि I studied, fill the last option, और last option को fill करते हैं, तो क्या आजाएगा, I studied, ठीक है बेटा, एक second, जो आपने किया, अगर आपने play किया था, आप played लिख सकते हैं, जो भी किया है, ठीक है, next देखते हैं, where is your school, write the name of the place, बीटा, my school is in, आपका school कहां पे है, तो आप यहां पे उस जगह का नाम लिख देंगे, जहां पे भी आपका school है, जनकपूरी, पीरागडी, या जिस भी है, वहां पे आप उसका नाम लिख देंगे, ठीक है, तो यहां पे आप लिख दीजे, जो भी आपका एरिया है, घर के पास, जो है, वहां पे आप उसका यहां पे नाम लिखेंगे, तो आए, next करते हैं, बीटा, देखिए, यहां पे three stories दी गई है, उन्हें हम रीड करते है He is Mr. Anil, यह कौन है, Mr. Anil, He is a farmer, यह क्या है, farmer है, and lives in Saharanpur, और कहां पे रहते हैं, Saharanpur में, कहां रहते हैं बीटा, Saharanpur में He grow vegetable on his farm, he start his work at five o'clock in the morning, sometime he has to go to the city to sell his vegetable तो वेटा, यहां पे Mr. Anil की story दी गई है, जो एक farmer है, सहारणpur में रहते हैं, vegetable grow करते हैं, अपने farm में, five o'clock तक morning में, उठ जाते हैं, काम स्टार्ट कर देते हैं, अपना और अपनी vegetable को sell करने के लिए, city में जाते हैं next story देखो, Mrs. Roshni की दी गई है, she is Mrs. Roshni, she works in a bank, she lives in a Mumbai, she start his work at 9 a.m. on Sunday, she cooks and clean the house next story देखते हम क्या दिया गए, next story में देखो, he is Mr. Abdul, he work as a metro driver, metro train driver in Delhi, he start his work at 7 a.m., he drives at the train safely in his free time, he like to watch film in a cinema hall near his home next question देखो, Mr. Anil is a farmer, who works in a bank, who works in a bank, Mrs. Roshni works in a bank, is a metro train driver, Mr. Abdul is a metro train driver next question है, does he grow on his farm, क्या करता है, he grow vegetable on his farm, does she do on Sunday, she cooks and clean the house on the Sunday does he do in his free time, ये free time में क्या करते हैं, Mr. Abdul, यहाँ पर farmer की story चले बेटा अनिल की यहाँ पर रोशनी की और यहाँ पर क्या चल रही है, Abdul की story तो free time में क्या करते हैं, he like to watch film in a cinema hall next देखते हैं, does he go to sell his vegetable, कहा जाते हैं वो city में, next does she leave, कहा पर रहते हैं, Mumbai next question, does he go to watch a film in a cinema hall, तो आईए बेटा इनके answer हम करते हैं तो आईए बच्चे इनके answer हम करते हैं, first देखिए, is a farmer, तो हम क्या लिखेंगे, Mr. Anil is a farmer next देखिए, works in a bank, Mrs. Roshni works in a bank, क्या आजाएगा हमने यहाँ पर देखा था न, Mrs. Roshni works in a bank next है, is a metro train driver, Mr. Abdul is a metro train driver, next देखिए, अब है, what's a related question what does he grow on his farm, अपनी farm में क्या होगाता है, vegetable, he grow vegetable on his farm क्या लिखेंगे हम, he grow vegetable on his farm, what does he do on Sunday, Sunday को Roshni क्या करती है, she cooks and clean the house she cooks and clean the house, on Sunday, आपको on Sunday में लिख दीजेगा इसके आगे next देखिए, does he do his free time, अपने free time में, जो Mr. Abdul थे, वो क्या करना पसंद करते हैं, he like to watch film तो हम लिखेंगे, he like to watch film in his free time, अपने free time में क्या अच्छा लगता है उनको, watch films next देखिए, where से related question है, where does go to sell his vegetable, कहां पर जाते थे, city next देखिए, does she live, कहां पर रहते हैं, Mumbai, कहां रहते हैं, Mumbai में, does he go to the watch a film, कहां जाते हैं, cinema hall में, तो हम लिखेंगे, he goes to watch a film in a cinema hall near his home, जो उसके घर के नजदीक है तो बिटा, आज की worksheet के यह question answer है, यह आपको अपनी notebook में करने हैं, जो उपर question answer बताएगा है, वो भी अपनी notebook में करिएगा, और यह worksheet आप English की copy में अपनी कर लीजिएगा, तो बिटा, आज की worksheet आपकी complete होती है, अपनी worksheet complete करके, अपने teacher से चेक कराएगे बच्चे, और प्लीज मेरे चैनल को like कीजिए, subscribe कीजिए, और share कीजिए, thank you students